हेलो गाइज, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। एंड आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली बहुत ही पावरफुल एंड बहुत ही मस्त टॉपिक है जो है गो golang के द्वारा वो डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है गो रूटीन। ठीक है, इसके बारे में हम कुछ पॉइंट्स जो हैं वो कवर करेंगे, कुछ इंटरव्यू लेवल के क्वेश्चंस हैं वो कवर करेंगे, इसका सिंटेक्स क्या होता है, इसको कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है, हम ये सारी चीजें इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो गाइस गो रूटीन के रिगार्डिंग ये मेरा पहला लेक्चर है, तो अच्छे से सुने क्योंकि मैं इसके अंदर कुछ इंटरव्यू लेवल के क्वेश्चन हैं जो वो भी बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहें। अब मान लो आपके आपने एक प्रोग्राम बनाया जिसके अंदर बहुत सारे कंकुरेंट प्रोसेसेस हैं जो कि बनाए हुए हैं। ठीक है, उनको गो golang में अंदर क्या नाम दिया जाता है, गो रूटीन नाम दिया जाता है। जितने भी goroutines होंगे वो एक लाइट वेट थ्रेड को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे और इसकी जो क्रिएशन कॉस्ट है वो स्मॉल रहती है एज कंपेयर टू थ्रेड्स के मुकाबले। ठीक है, अभी आपका आपने जो भी प्रोग्राम लिखा है, ठीक है, उसके अंदर मेन फंक्शन तो होगा गाइस, ये आप लोगों को पता ही है क्योंकि मैंने अपनी पुरानी वीडियोस के अंदर आपको बताया कि जो भी आप प्रोग्राम बनाते हैं उसके अंदर एक मेन फंक्शन होता ही होता है, जिसको golang के अंदर क्या नाम दिया जाता है, एक गो रूटीन नाम दिया जाता है। गाइस ये इंटरव्यू लेवल का क्वेश्चन है। इंटरव्यूअर आपको मान लो एक मेन फंक्शन लिख के बताता है कि इसके अंदर कितनी goroutines हैं। जो न्यू बिगिनर्स होते हैं या न्यू डेवलपर्स होते हैं या कुछ और डेवलपर्स एक्सपीरियंस भी होते हैं, उनको ये चीज नहीं पता होती कि मेन फंक्शन जो होता है वो एक गो रूटीन ही रिप्रेजेंट करता है। अब गाइस ये जो मेन थ्रेड होता है ये जब भी टर्मिनेट होता है ये सारी goroutines को टर्मिनेट कर देता है। तो गाइस आशा करता हूँ आप लोगों को ये पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। एंड अभी हम बढ़ते हैं इसके सिंटेक्स के बारे में कि इसका सिंटेक्स क्या होता है। अब मान लो यहाँ पे मैंने एक फंक्शन डिक्लेयर किया हुआ है एंड इस फंक्शन को मैंने यहाँ पे कॉल किया हुआ है। अब फंक्शन के बारे में अगर किसी को नहीं पता तो मैं वीडियो जो डिस्क्रिप्शन है वीडियो का उसके अंदर मैं लिंक दे दूंगा। फंक्शंस के द्वारा मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसको समय लेना, उसको देख लेना। ठीक है गाइस, तो इस फंक्शन को जब हम कॉल कर रहे होंगे इसके जो प्रीफिक्स के अंदर जो लगेगा उसके अंदर गो कीवर्ड यूज होता है। गो कीवर्ड जो रिप्रेजेंट करता है वो हमारे क्या रिप्रेजेंट करता है, goroutines को रिप्रेजेंट करता है। अब आशा करता हूं आप लोगों को जो सिंटेक्स है वो क्लियर हो गया होगा। तो चलो बढ़ते हैं प्रोग्राम्स की तरफ। इसके रिगार्डिंग हम कुछ प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक फंक्शन को डिक्लेयर किया हुआ है एंड उसके अंदर कुछ लूप, एक लूप चलाया हुआ है। अगर किसी को लूप के रिगार्डिंग भी कोई डाउट है तो लूप के रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो लूप ये कहाँ कब से और कहाँ तक चलेगी, जीरो से लेके ये नाइन तक चलेगी, मतलब दस बारी घूमेगा। एंड उसके अंदर मैंने एक स्ट्रिंग को प्रिंट करवाया हुआ है। तो अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूं, अभी मैंने यहाँ पे मेन के अंदर इसको कॉल किया हुआ है यूजिंग, एक मैंने सिंपली मेथड से कॉल किया हुआ है एंड एक मैंने गो रूटीन बना के कॉल किया हुआ है। तो चलिए बढ़ते हैं आउटपुट की तरफ, देखते हैं इसकी क्या आउटपुट आएगी। अरे ये क्या, अब गो रूटीन जो मैंने यहाँ पे इसकी आउटपुट को प्रिंट करवाना चाहा था ये तो प्रिंट हुआ ही नहीं। अब ये तो इसने प्रिंट करवा दिया। अगर आप इसकी आउटपुट को काउंट करें तो ये दस ही होंगे। ठीक है गाइस, तो अब क्या हुआ इसमें, क्या हुआ बेसिकली जो कंट्रोल है गाइस वो मैं जो हमने वैसे नॉर्मली कॉल किया हुआ है फंक्शन को, उसको तो उसकी तो एग्जीक्यूशन जो होगी वो एज it is हो जाएगी जैसे हम पुराने फंक्शंस के अंदर डिक्लेयर करते हैं, ठीक है, जैसे वो पुराने फंक्शंस को एग्जीक्यूट करता है। अब जब भी हम इसके ऊपर आते हैं, गो रूटीन के ऊपर आते हैं, जब भी वो इसके ऊपर आएगा, कंट्रोल हमारा आएगा, वो कभी भी इसकी जो रिटर्न है या इसकी जो एग्जीक्यूशन है वो उसके ऊपर कभी भी नहीं इतना गौर फरमाएगा कि मैं इसके लिए वेट करूं। जो कंट्रोल है हमारा वो गो रूटीन के वेट नहीं करेगा। इसको वेट करवाने के लिए हमें यहाँ पे क्या करवाना पड़ेगा, इस प्रोसेस को स्लीप करवाना पड़ेगा एक एक सेकंड के लिए। तो गाइस इससे क्या होगा कि हमारा जो थ्रेड है वो डेटा को प्रिंट करवा पाएगा। जो कंट्रोल है वो बेसिकली इसके लिए वेट करेगा अब कि इसकी जो आउटपुट है वो प्रिंट हो, ठीक है। तो हम अगर इसकी अब आउटपुट चेक करें तो अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक एक करके एक एक सेकंड के गैप में चीजों को प्रिंट करवा रहा है। तो अभी ये ट्वेंटी टाइम्स ये लूप को चलाएगा क्योंकि हमने यहाँ पे फंक्शन को दो बारी कॉल किया हुआ है। तो गाइज ये हो गया नॉर्मल फंक्शन के साथ। अभी हम डिस्कस करेंगे कि हम इसको अनोनिमस फंक्शन के साथ कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं। बेसिकली इसको क्या बोला जाता है, अनोनिमस गो रूटीन भी बोला जाता है। तो <clears throat> चलिए बढ़ते हैं इसकी इम्प्लीमेंटेशन की तरफ। तो अनोनिमस फंक्शन की तरह ही है, अनोनिमस फंक्शन डिक्लेयर किया एंड उस अनोनिमस फंक्शन के आगे हमने बेसिकली बस उसका प्रीफिक्स है जो गो कीवर्ड के साथ उसको यूज कर लिया एंड मेन जब रन करेगा वो हेलो मेन प्रिंट करवाएगा एंड उसके बाद इसकी अनोनिमस फंक्शन की कॉल एग्जीक्यूशन वो करवाएगा। अगर मैं इसकी आउटपुट को अभी चेक करूं तो अभी आप देख सकते हैं हेलो मेन <clears throat> इसने प्रिंट करवा दिया। तो अभी क्या है कि गो रूटीन को टाइम नहीं मिला, कंट्रोलर ने जो है वो टाइम नहीं दिया इसको अपनी आउटपुट को प्रिंट करवाने का। तो इसके लिए इसको भी क्या करवाना पड़ेगा, हमें एक सेकंड का टाइम देना पड़ेगा ताकि ये अपनी आउटपुट को प्रिंट करवा सके। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अभी इसने अपनी आउटपुट को प्रिंट करवा दिया है। तो गाइज ये था फर्स्ट लेक्चर मेरे गो रूटीन के रिगार्डिंग। तो आशा करता हूँ आप लोगों को कुछ चीजें क्लियर हो चुकी होंगी। अब बढ़ते हैं अब बढ़ते हैं कि इसकी जो एडवांटेजेस हैं वो क्या होती हैं। अब जैसे मैंने ये बोला कि एक लाइट वेट होता है, इसकी जो क्रिएशन कॉस्ट है वो एक स्मॉल होती है एज कंपेयर टू थ्रेड्स के रिगार्डिंग, ठीक है। जो गो रूटीन्स होते हैं वो बेसिकली स्टैक में अपनी जगह लेते हैं। वो स्टैक ऐसा होता है कि उसको हम उसकी जो मेमोरी है वो बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं, बट जो थ्रेड्स होते हैं उनकी जो स्टैक में जगह होती है वो कम ज्यादा नहीं होती, वो वेरी नहीं करती है, ठीक है, वो जगह लेते हैं बस वो वहीं पड़े रहते हैं। तो गाइज ये थी इसके एडवांटेजेस गो गो रूटीन्स की। आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी को नहीं समझ में आया, कोई डाउट है तो वो कमेंट सेक्शन में बता सकता है, मैं उसको जरूर क्लियर करने की कोशिश करूंगा। आपके जो कमेंट्स होते हैं वो बहुत ही वैल्यूएबल होते हैं हमारे लिए। चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.